फिर हमने थोड़ी देर बाद देखा तो वो आदमी वहाँ पे नहीं था खड़ा। क्या पता भगवान किस रूप में आते हैं, किसको भेजते हैं किसी तरह के संकेत देने के लिए। आप सभी श्याम भक्तों को जय श्री श्याम। श्याम भक्तों कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं अच्छे ही होंगे। श्याम भक्तों, हर बार की तरह हर ग्यारस में हम आपको बाबा श्याम के दर्शन कराते हैं। आपकी जो भी मनोकामनाएं होती हैं, जो भी इच्छाएं होती हैं, वो बाबा श्याम के समक्ष जाकर हम पढ़ते हैं, बाबा श्याम को सुनाते हैं। भले बाबा श्याम के दरबार में जाते हैं और बाबा के दरबार में कहीं दूर खड़े होकर ही आपकी अर्जियों को पढ़ते हैं, परंतु आप यकीन मानिए कि बाबा श्याम से जिस प्रकार से हम अर्जी देते हैं, बाबा श्याम के समक्ष आपकी बातों को रखते हैं, बाबा श्याम उस भाव को देखते हैं। जो जो श्याम भक्त उस अर्जी रूपी वीडियोस के साथ जुड़ते हैं तो बाबा श्याम उसके ऊपर अपनी कृपा करते हैं, चाहे वो दर्शन कहीं से भी हो, परंतु भाव के साथ किए जाते हैं। हालांकि बाबा श्याम के जो दर्शन वाले वीडियोस होते हैं, दर्शन वाले फ़ोटोज़ होते हैं, वो तो आपको समय समय पर बहुत सारी जगह मिल जाते हैं, परंतु क्या होता है कि एक डाकिया के भांति अगर कोई आपकी अर्जियों को बाबा श्याम तक लेकर जाता है और बाबा श्याम के समक्ष उस अर्जियों को पढ़ता है तो उसका एक अलग ही भाव होता है जो कि बाबा सुनते ज़रूर हैं। तो इसी प्रकार से हम इंदिरा एकादशी के दिन बाबा श्याम के दरबार में गए और बाबा श्याम के दरबार में आप सभी की अर्जियों को बाबा श्याम के समक्ष रखा। परंतु रखने से पहले कि जैसे कि आपने अगर वो वीडियो देखा है, लाइव वीडियो देखा है, तो आपने सारी बातें सुन ही ली होगी कि उस वीडियो में जब हम बाबा श्याम के दरबार में गए और बाबा श्याम के दरबार में बाबा श्याम के दर्शन आप सभी को करा रहे थे, तो कराने से पहले ही वहाँ पर एक सिक्योरिटी गार्ड यानी कि एक काले कपड़े में एक बाउंसर टाइप का एक बंदा आया और इस वीडियो के ज़रिए मैं आप सभी को दर्शन कराने वाला था बाबा श्याम के। उस दर्शन कराने से पहले ही वो मुझे मना करने लगा, रोकने लगा, कहने लगा कि आप दर्शन ना कराएं और लाइव वीडियो ना बनाएं। हम समझ सकते हैं कि एकादशी का दिन है, काफ़ी भीड़ भाड़ होती है मंदिर में और उस समय ये सारी चीज़ें वीडियो वगैरह नहीं बनानी चाहिए, क्योंकि अगर एक आदमी बनाएगा तो सामने वाला दूसरा भी बनाएगा। परंतु हमने उस बंदे से ये कहा कि भाई हम यहाँ पर आप सभी की अर्जियों को लेकर एक डाकिया के भांति हम आए हैं और आप सभी की अर्जियों को हम पढ़ने वाले हैं, तो इसलिए हम ये लाइव वीडियो बना रहे हैं। कोई हम नए नहीं हैं, हम हर ग्यारह पर बाबा के दरबार में आते हैं और बाबा के दरबार में आप सभी की अर्जियों को रखते हैं।
परंतु वो जो गार्ड था वो मानने के लिए रेडी नहीं था। उसका एक ही कहना था कि आप वीडियो नहीं बना सकते, हमें परमिशन नहीं है। यानी जो मंदिर के व्यवस्थापक होते हैं, जो मंदिर के जो लोग होते हैं, वही उनको आदेश दे के रखते हैं, क्योंकि उनको वहाँ पर जो रखते हैं वही लोग रखते हैं। आदेश को मानना उनका जिम्मेदारी हो जाता है। यानी कोई भी अगर आए तो उसे फ़ोटो या वीडियो ना बनाने दिया जाए मंदिर के अंदर। तो वो अपनी ड्यूटी निभा रहा था, परंतु जिस तरह से हम उसको कह रहे थे कि नहीं भाई, हम पाँच मिनट दस मिनट के लिए सिर्फ एक डाकिया के भांति आप सभी की अर्जियों को पढ़ने वाले हैं, फिर भी वो नहीं समझ पा रहा था। जबकि हमने उनको ये भी बोला कि आप पुजारी से बात करो, वो बार बार जाता वापस लौट के आता। उसके बाद मंदिर से दो तीन लोग आए, वो भी हमसे बात करने लगे कि आप वीडियो ना बनाएं, आप ये कर ले वो कर ले। अगर आपने उस लाइव वीडियो को नहीं देखा तो एक बार उस लाइव वीडियो को जाकर सुन सकते हैं। तो देखिए, जब हम भक्त की अर्जी लेकर आते हैं बाबा श्याम के दरबार में और बाबा श्याम के समक्ष पढ़ते हैं, तो इसके लिए हमें किसी की जान पहचान बताने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं वहाँ पर ये नहीं बताना चाहता था कि मैं किस चैनल से आया हूँ, कहाँ से आया हूँ, क्योंकि देखिए मैं तो सिर्फ बाबा श्याम की भक्ति करता हूँ, बाबा श्याम की सेवा करता हूँ अपने स्तर से। और जहाँ तक बात बाबा श्याम की, बाबा श्याम की कृपा से मुझे प्राप्त होता है वो बातें आप तक पहुंचाता हूं। तो मेरे अपने भाव हैं, मेरा अपना मानना है, और यकीन मानिए इससे बहुत सारे लोगों के काम बने हैं, बहुत सारे लोगों की अर्जियां पूरी हुई हैं, जिसके कारण से मैं ये सेवा करते रहना चाहता हूँ। परंतु जब इस तरह की स्थिति होती है तो मन में एक थोड़ी सी हीन भावना पैदा होती है। ये लगता है स्थिति को देखकर कि इस प्रकार से लोग कैसे बात कर सकते हैं, इस प्रकार से लोग कैसे मना कर सकते हैं किसी की बातों को रखने से। तो मंदिर से दो चार जो लोग जो आए थे हमें समझाने के लिए, वो ये कह रहे थे कि आप सिर्फ फ़ोटो खींच लो, फ़ोटो खींच के भेज दो। हम उनको बार बार एक ही चीज़ बता रहे थे कि हम लाइव वीडियो के द्वारा जुड़े हैं, जिसमें कि लाखों श्याम भक्त हैं जो इसके सब्सक्राइबर हैं, उसमें से कुछ लोग इस वीडियो के माध्यम से लाइव जुड़े हैं। आप सभी ने शायद वो सुना भी होगा जो हमने उनसे बातचीत की पूरी तरह से। उसके बाद तो श्याम भक्तों, मैं आप सभी को बता दूं कि ऐसी बात नहीं है कि वहाँ के पुजारी नहीं जानते। हम मंदिर वहाँ जाते रहते हैं, पुजारी जी हमें जानते हैं, पहचानते हैं। फिर भी वहाँ के जो नए नए ये गार्ड्स वगैरह आ जाते हैं, बाउंसर वगैरह आ जाते हैं, ये इनको निर्देश दी जाती है, जिसके कारण से ये समझ नहीं पाते हैं, बात समझते नहीं हैं पूरी कि ये आए हैं कुछ समय के लिए आए हैं, पाँच मिनट, दस मिनट, पंद्रह मिनट या बीस मिनट के लिए आए हैं, तो बाबा श्याम के समक्ष बातें रख रहे हैं जिससे भक्तों की मनोकामना बाबा तक पहुँचे। उसके बाद हमने उन्हें पूर्ण तरह से समझाया, तो समझे। उसके बाद हम लाइव वीडियो के माध्यम से दर्शन हुए। तो श्याम भक्तों, मैं आप सभी को बाबा श्याम के दर्शन कराता हूँ। अब आपकी जिम्मेदारी होती है कि अगर आपके जीवन में कुछ प्रॉब्लम है, दिक्कत है, तो आपको उस लाइव अर्जी वाले वीडियो से ज़रूर जुड़ना चाहिए। क्या पता बाबा श्याम किस समय आपकी बातों को सुन ले, किस समय आपकी बातों को जान ले और आपकी जो भी इच्छा हो, अभिलाषा हो, वो पूरी हो जाए।
इसी लाइव वीडियो के जरिए काफ़ी लोगों के काम बने हैं। इस चैनल पर बाबा श्याम की जो बातें बताई जाती हैं, अगर आप उनमें से कुछ भी काम कर लेते हैं, कि दिए गए निर्देशों को जान लेते हैं, तो बाबा श्याम की महिमा ज़रूर बनती है। तो श्याम भक्तों, इस प्रकार से हमने आपको उस समय बाबा श्याम के दर्शन करा दिए। हमारे मन में एक बात यह आ गई थी कि जैसे मंदिर कमेटी के सदस्य होते हैं, वो लोग एकादशी हो या कोई भी दिन हो, बड़े शान से, बड़े ठाट से मंदिर के अंदर चले जाते हैं। उनसे कोई नहीं पूछता कि भाई आप जा रहे हो, वो वीडियो बना ले या कुछ बना ले। उनसे कोई कुछ नहीं कहता है कि भाई आप क्यों वीडियो बना रहे हो, क्योंकि उन्होंने पैसा दे के कमेटी को ज्वाइन किया हुआ है। मंदिर में भी कमेटियाँ होती हैं, आप सभी को बता दें, और जो कमेटी से जुड़ते हैं उनको कुछ पैसे देने पड़ते हैं, मंदिर में जमा करने होते हैं, जिससे वो कमेटी के सदस्य बनते हैं। मंदिर के एक सदस्य के रूप में वो लोग जुड़ते हैं, जैसे कि मंदिर कमेटी के लोग बोलते हैं। और इस कमेटी से काफ़ी सारे लोग जुड़े होते हैं। ऐसा नहीं है कि बीस पच्चीस लोग जुड़े हैं, कम से कम सौ से ऊपर के लोग कमेटी के सदस्य होते हैं। और इन्हें हर साल कुछ न कुछ पैसा पेमेंट करना पड़ता है, जिससे कि मंदिर के देखभाल और भी बहुत सारे खर्चे होंगे, जिससे उसे सुचारू रूप से आगे बढ़ाया जा सके। तो कमेटी का सदस्य जो होते हैं वो बड़े शान से मंदिर में आते हैं। मैं हमने तो कई बार ऐसा भी देखा है कि कई लोग ऐसे होते हैं जो आते हैं और बेल्ट लगा के रखते हैं, जहाँ पर अगर हम बेल्ट लगा के चले जाएं या गलती से हम भूल जाए तो हमें टोक दिया जाएगा। अगर आपने पैसा दे रखा है और आप मंदिर की कमेटी के सदस्य हैं तो आप बेल्ट पहन के चले जाइए, तो आपसे कोई कुछ नहीं बोलेगा, क्योंकि वो जानते हैं कमेटी के सदस्य हैं, वहाँ पे सारे गुनाह पाप माफ़ हो जाते हैं। परंतु ये नहीं जानते कि बाबा का दरबार है, बाबा न्याय के देवता है, बाबा सही का साथ देते हैं, बाबा सही का फैसला करते हैं। अगर आप बाबा के दरबार में हैं तो बाबा प्रत्यक्ष रूप से वहाँ विराजमान होकर ये सब कुछ देख रहे हैं। अगर आप बाबा के दरबार में जाते हैं और अगर आपको ये लगता है कि बाबा के दर्शन बिल्कुल नज़दीक से करने से बाबा आपकी जल्दी सुनेंगे, तो ऐसी भ्रम की स्थिति अपने दिमाग से निकाल दीजिए। बाबा श्याम भक्तों के भाव देखते हैं और घर बैठे बैठे अर्जियाँ पूरी कर देते हैं। ऐसे बहुत सारे श्याम भक्त हैं जिनकी घर बैठे बैठे अर्जियाँ पूरी हो जाती हैं, सिर्फ वो भाव से अपने घर में पूजा कर लेते हैं और बाबा को पुकार लेते हैं। अब बहुत सारे लोग बोलते हैं जब तक khatu धाम नहीं जाओगे आपके काम नहीं बनेंगे, ऐसा नहीं बनेगा, वैसा नहीं बनेगा। अगर आप एक बार khatu धाम जा चुके हैं तो आप समझ चुके होंगे कि बाबा श्याम की क्या शक्तियां हैं। और जब बाबा श्याम की शक्तियां पता चल जाती हैं तो आप बाबा श्याम के भाव में डूबकर बाबा श्याम का ही गुणगान गाते रहते हैं, बाबा श्याम की ही बातें करते रहते हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि बाबा के दरबार में जाने के लिए हर बार हमें हमें अपने कोई भी काम बनवाने के लिए हर बार बाबा के दरबार जाना है, बाबा से विनती करनी है। आप बाबा से कहीं से भी विनती कर सकते हैं, बाबा आपकी किसी भी जगह से सुन सकते हैं। अब आपको ये फैसला करना है कि आप किसके साथ जाएंगे। Bhajan mntra shakti पर हम बाबा श्याम को पूर्ण समर्पित हैं।
और बाबा श्याम से पूर्ण भाव के साथ जाते हैं। हमें किसी प्रकार का लोभ लालच नहीं है कि वहाँ चले गए और वहाँ जाकर हमें किसी भी प्रकार का लोभ लालच है। हम सिर्फ एक डाकिया के भांति जाते हैं और आप सभी की बातों को रखते हैं बाबा के समक्ष। जिस जिन जिन लोगों की बातें रह जाती हैं उन सभी के बाबा के समक्ष बोल देते हैं कि बाबा श्याम जिस जिसने आपके समक्ष ये अर्जी वाली बात लिखी है और जो जो हमसे जुड़े हैं उन पर अपनी दया दृष्टि बनाए रखना। और ऐसा होता भी है कि हमारा जो मेल एड्रेस है वो फेसबुक से आप देख सकते हैं। फेसबुक या यूट्यूब चैनल के अबाउट सेक्शन में जाके आप चेक कर सकते हैं हमारा मेल एड्रेस। मेल एड्रेस जो है मेंशन रहता है। जो पिछले वीडियो में हमने मेल एड्रेस बता दिया था वो हमारे से भूलवश हमने जो मेल एड्रेस था वो थोड़ा गलत बता दिया था, तो आप सभी उसको सुधार कर लें। जो हमने गलत मेल एड्रेस बताया था वो S K T Guruji at the rate of Gmail dot com बताया था। आप उसको सुधार करके S K T Guruji eight five यानी eighty five at the rate of Gmail dot com, इसी पर अगर आप कुछ मेल करना चाहते हैं या अर्जी वगैरह लिखकर मेल करना चाहते हैं तो इस मेल एड्रेस पर करें। यही मेल आईडी है। इस पर अगर आपकी कोई अर्जी हो या अगर आपकी कोई दिक्कत है तो आप हमें मेल कर सकते हैं। अगर आप अर्जी दे रहे हैं तो जब हम बाबा के दरबार में अर्जी लगाने जाएंगे और बाबा के समक्ष बातें करेंगे तो उस समय हम बाबा के समक्ष आपकी बातों को रखेंगे। तो श्याम भक्तों, हमने एक बात ये भी सोची कि ये बाबा श्याम की परीक्षा है। इसी तरह से आप भी कभी कभार khatu धाम जाते होंगे या कोई ऐसी जगह जाते होंगे जहाँ पर इस तरह के लोग आपसे मिल जाते होंगे और आपको भी अंदर से गुस्सा तो आता ही होगा ये सब देखकर। फिर एक बात मैंने ये समझा कि ये शायद हो सकता है बाबा श्याम की परीक्षा हो, क्योंकि बाबा श्याम अपने भक्त की परीक्षा लेना चाहते हैं, भक्त की पेशेंस को देखना चाहते हैं कि वो अगर ऐसी स्थिति हो तो उसका रिएक्शन क्या होगा, क्या वो लड़ेगा, क्या वो क्या करेगा। वो बाबा श्याम समक्ष दरबार में बैठ कर देखते हैं। तो शायद इस तरह से बाबा श्याम भी एक परीक्षा लेने के लिए सोच रहे हों। तो यही सोचकर हम शांत हो गए और कोई बात नहीं थी। और इसके बाद हम आपको बता दें, वहीं पर एक आदमी खड़ा था, वो हमारे सपोर्ट में था और यही कह रहा था बार बार उनसे कि आप क्यों डिस्टर्ब कर रहे हो इनको बनाने के लिए, इनको बस थोड़ी देर के लिए अर्जी लगा रहे हैं तो लगाने दो। मेरे बगल से ही खड़ा था। तो वो व्यक्ति ये भी कह रहा था कि मैं पंद्रह साल से बाबा के दरबार आ रहा हूँ, परंतु मेरे अभी तक काम नहीं बने। तो हमने उनसे यही कहा, बाबा तो सबकी सुनते हैं और आपकी भी सुनेंगे, परंतु वो यही कह रहा था अभी तक तो नहीं सुने। फिर हमने उन्हें विश्वास दिलाया कि नहीं, बाबा श्याम सभी के सुनते हैं। और उसके बाद और भी बहुत सारी बातचीत हुई जो आप उस लाइव वीडियो को अगर नहीं देखे तो एक बार जाके ज़रूर देखें कि उसमें उसने हमसे क्या क्या बातें की। तो वो सारी बातें हैं। उसके बाद फिर हमने थोड़ी देर बाद देखा तो वो आदमी वहाँ पे नहीं था खड़ा।
क्या पता भगवान किस रूप में आते हैं, किसको भेजते हैं किसी तरह के संकेत देने के लिए, कौन सी बात करने के लिए। तो श्याम भक्तों, कभी भी अपने जीवन में निराश ना होए। अगर आपको लगता है कि बाबा के दरबार में बिल्कुल नज़दीक से देखना है, आप मंदिर के पुजारी आपको पूजा पाठ कराएं तो एक पोजीशन बनानी होती है, एक लेवल बनाना होता है अपना। अगर आप उस लेवल पर पहुंच जाते हैं, उस पोजीशन पर पहुंच जाते हैं, तो यही मंदिर के लोग, यही मंदिर के पुजारी आपको खुद बाबा के दरबार में यानी नज़दीक से आपको बाबा श्याम के दर्शन भी करा सकते हैं। हमारी ऐसी कोई भावना नहीं है, क्योंकि बाबा की इच्छा है वो तो कि बाबा किसको अपने नज़दीक से दर्शन कराएंगे और किसको अपने दूर से दर्शन कराएंगे, ये तो बाबा की इच्छा है। हम तो बाबा की बस सेवा है। बाबा के दर्शन कहीं से भी हो जाए, चाहे दूर से हो जाए, पास से हो जाए, हम उसी में खुश रहते हैं। हमें नहीं आता किसी को मक्खन लगाना, किसी की चापलूसी करना। हम तो सिर्फ बाबा को जानते हैं और हमें किसी से जान पहचान नहीं बनानी, हमें सिर्फ बाबा से जान पहचान बनानी है और बाबा के समक्ष रहना है, बाबा के भवन में जाना है। बाबा को हम समर्पित है और बाबा की ही शरण में रहना चाहते हैं। उसके अलावा कोई अगर आंख उठा के बोलता है या कोई बात बोलता है तो बाबा श्याम उसको उचित समय पर दंड भी देते हैं। ये एकदम सही बात है और सच्ची बात है। जय श्री श्याम।